प्यारे बच्चों, हम लोग आज नया चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, a seed tells a farmer's story. आपको मालूम है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। इसको हम दूसरे शब्द में कहते हैं भारत गांवों का देश है। आप जानते हैं गांव में खेती होती है। तो आज जब हम बात करने जा रहे हैं फार्मिंग की, खेती की, एग्रीकल्चर, तो हम इसको समझने के पहले, इस पूरे चैप्टर को समझने के पहले हम ये समझेंगे कि जो हमारी खेती है, आज जो हमारी खेती है, क्या ये पहले भी थी ऐसे ही? तो हम देखते हैं कि भारत तो पहले गुलाम था अंग्रेज़ों का, और उन्नीस सौ सैंतालीस में हमको आज़ादी मिली। तो आज़ादी के बाद औद्योगिकरण हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन, और कल कारखाने खुले, नए नए इक्विपमेंट बने, बिजली आई, और इस तरह के बहुत सारे प्रोग्रेस हमारे देश में हुआ। इसके पहले ये सब चीज़ें नहीं थी। समय के साथ बहुत सा बदलाव आया। तो हम अपनी खेती को, जो भारत में कृषि था और है, उसको हम दो भाग में बांट सकते हैं। एक वो खेती जो आज़ादी के पहले थी, हाँ, जिसको हम कह सकते हैं पुराने तरह की खेती, और एक मॉडर्न आज की खेती। तो इसको समझने के लिए आप समझ लें कि जब हमारे पास बिजली नहीं थी, हमारे पास ट्रैक्टर नहीं थे, थ्रेसर नहीं थे, बहुत सारी चीज़ें, तो हम खेती कैसे करते थे? तो हम ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ एग्रीकल्चर करते थे, पारंपरिक। और इसमें आप ज़रूर अपने ग्रैंड पेरेंट्स से बात कीजिएगा, उनसे बात कीजिए कि दादा या नाना जो भी हों आपके, उनसे पूछिएगा कि भाई पहले के ज़माने में कैसी खेती होती थी। तो हमने आपसे क्या बताया कि जो आज़ादी के पहले की जो खेती है, हम उसकी बात अब कर रहे हैं। तो आज़ादी के पहले आ, जो हमारी खेती थी वो ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ एग्रीकल्चर होता था। और ये जो एग्रीकल्चर था, किसान हर तरह का आ, खेती उसमें करते थे। ज्वार, बाजरा, ये तमाम चीज़ें वो उगाते थे, तरह तरह की सब्जियां उगाते थे। और आप देखते हैं कि हमारा देश जो है वो पता नहीं कितने त्योहारों का देश है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि जितने भी हमारे त्योहार हैं वो कहीं ना कहीं हमारे क्रॉप के साथ जुड़े हैं। जब किसान के घर अनाज कट के आता है तो आप मान सकते हैं कि उसके घर खुशहाली आई। आज लोग नौकरी करते हैं और जब पहली तारीख आती है तो तनख्वाह मिलती है, उनको सैलरी मिलती है, तो बहुत खुश होते हैं, घर में मिठाई लाते हैं, भाई क्या है, अरे आज तनख्वाह मिली है ना, आज सैलरी मिली है। तो किसान की सैलरी तो उसका फसल होता है। जब फसल कट के आता है तो वो त्यौहार मनाता है। तो आप जितने भी त्यौहार हैं उनको उठा के देखिए, आपको समझ में आ जाएगा, चाहे वो मकर संक्रांति हो, चाहे दिवाली हो, चाहे होली हो, उसका कनेक्शन उसके फसल के साथ होता है। तो मैंने आपसे क्या बताया कि ट्रेडिशनल टाइप की खेती होती थी, हल बैल से खेती होती थी और आ, खाद के नाम पर जो आ, किसानों के पास जानवर होते थे, गाय बैल तमाम, तो उनके जो गोबर होता था उससे खाद जो बनती थी, जिसको हम मैन्योर कहते हैं, हाँ, नेचुरल फर्टिलाइज़र, ये खेतों में डाला जाता था। हर तरह के अनाज पैदा किए जाते थे। इसका कोई मार्केट से उतना कनेक्शन नहीं था। ऐसी फसल ज़्यादा नहीं उगाते थे जिसको बेच के वो पैसा कमा सके, इस तरह की बात नहीं थी। हर तरह के फसल को वो बोते थे और फिर क्या करते थे कि उसी फसल में से कुछ बीज अगली फसल के लिए बचा के रख लेते थे ताकि अगली फसल में हम उसको बो सकें। ठीक है। और उस समय जो हमारी खेती थी वो डिपेंड करती थी वर्षा पर, बारिश के पानी पर डिपेंड करता था। जैसे आज के समय में नहरें हैं और ट्यूबवेल है, ये सब उस ज़माने में नहीं थी। तो ये लोग या तो बारिश के पानी पर डिपेंड होते थे या गांवों में ढेकुल होता था, रहट होता था। तो रहट तो मैंने आपको एवरी ड्रॉप काउंट्स जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने आपको उसका वीडियो भी भेजा था। तो इस तरह से रहट से या ढेकुल से ये सिंचाई करते थे। और मैंने बताया खाद के नाम पर जानवरों का जो गोबर होता था उसी से खाद बनता था। सूखी पत्तियों को कहीं एक जगह पर ये लोग सब वो गोबर और सूखी पत्तियाँ, जैसे नीम, मान लीजिए नीम का पेड़ है दरवाजे पर, तो जो पत्तियाँ गिरती थी उन सबको एक जगह पर डालते थे, उससे सड़ के खाद बनता था। और हल बैल से ही खेती होती थी, हर तरह की फसल उगाए जाते थे, ठीक है। लेकिन एक चीज़ जो किसानों के साथ हमेशा एक प्रॉब्लम बनी रही, जैसे मैंने कहा कि यहाँ की जो खेती है आज भी और उस समय भी बेसिकली ये रेन पर डिपेंड होता है। और हमारा जो रेनी सीजन है वो जिसको हम कहते हैं मॉनसून, वो बहुत अनिश्चित है। वो कभी टाइम पर आ जाता है, कभी टाइम पर नहीं आता है। तो मालूम पड़ा कि किसान जो है कभी सूखे का आ, सामना कर रहा है, कभी अनटाइम बाद में, बहुत बाद में बहुत बारिश हुई और फ्लड आ गया, तो अब फिर किसान की फसल भी बर्बाद हो गई। जब पानी चाहिए था तो पानी नहीं बरसा, तो किसान ने ढेंकुल से, रहट से या जिस तरीके से भी संभव हो सका उसने सिंचाई किया। उसके बाद जब फसल तैयार होने लगी तो बारिश बहुत हो गई और फिर बाढ़ आ गया, तो उसका फसल बर्बाद हो गया, उसकी सारी मेहनत बेकार हो गई। तो किसान हमेशा परेशान रहा है। तब वो क्या करता था? तब वो गांव के महाजन से उधार लेता था और उस उधार, वो उधार जो देता था महाजन, बहुत हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे देता था, बहुत अधिक ब्याज लेता था और किसान उसको लौटा नहीं पाता था। उतना उसके पास आमदनी ही नहीं होती थी कि वो लौटा पाए। वो तो जो लोन लिया उसको तो घर के खर्चे में उसने यूज किया क्योंकि उसके पास कुछ बचा नहीं। तो लास्ट में क्या होता था, उसके घर के बर्तन भांडे, खेत खलिहान सब उस साहूकार हड़प लेता था। कभी आपको मौका मिले आप अपने पेरेंट्स से कहिए कि मुंशी प्रेमचंद इसके ऊपर में बहुत सी कहानियाँ लिखे हैं, एक सवा सेर गेहूं भी है। अपने पेरेंट्स से कहिए कि वो आपको बताएं। आपको कभी मौका मिले किसानों की हालात जानने का, आप थोड़ा मदर इंडिया फिल्म भी देखिएगा। अपने पेरेंट्स से कहिए कि वो आपको मदर इंडिया फिल्म भी दिखलाएंगे।
तो ये हमारा पारंपरिक खेती था 1947 से पहले। तो इसको मैं फिर आपको रिपीट कर देता हूँ कि उस समय आ, हमारे देश में औद्योगिकरण नहीं था, गांवों में बिजली नहीं होती थी। गाँव क्या बहुत से शहरों में भी बहुत कम बिजली होती थी। हमारे पास सिंचाई के साधन उतने नहीं होते थे। हमारे पास ना तो ट्यूबवेल था, न ही नहर हमारे गांव से गुजरती थी, हाँ, और ट्रैक्टर नहीं था, थ्रेसर नहीं था। आज का जो इक्विपमेंट है जिससे हम खेती करते हैं वो सब नहीं था। तो हम हल बैल से खेती करते थे, हम हर तरह की फसल बोते थे और आ, क्या नाम है, खाद के नाम पर जानवरों का गोबर हम यूज़ करते थे। तो ये सारी चीज़ें थी और हम बेसिकली मानसून पर डिपेंड करते थे। और मानसून अनसर्टेन होने के कारण क्या होता था कि किसान कभी वो सूखे का सामना करता था, किसान कभी वो बाढ़ का सामना करता था और फिर वो साहूकार से गांव में जो बनिया होते हैं साहूकार, जो लोगों को पैसा देते हैं और हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट लेते हैं, और जाहिर है कि वो अपने खर्चे के लिए लेता था, अपने शादी ब्याह, जन्म मरण, इन सब चीज़ों पर खर्च हो जाता था। तो उसके पास जो अगली क्रॉप भी होती थी वो इतना होता नहीं था कि उसका सूद चुका सके। तो वो साहूकार के चंगुल में फंस जाता था और साहूकार उसकी ज़मीन वगैरह सब कुछ हथिया लेता था। तो बड़ी बुरी पोजीशन थी किसान की। लेकिन धीरे धीरे आज़ादी के बाद आ, जैसे मैंने आपसे कहा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, बहुत प्रोग्रेस हुआ है, ऐसा नहीं है। डैम वगैरह बने और बिजलियाँ, बिजली पैदा होने लग गई, गांव में भी धीरे धीरे बिजली आई। तो एग्रीकल्चर ने धीरे धीरे अपना रूप बदलना शुरू किया। और पहले जैसे मैंने कहा कि फसल बोने के लिए जो बीज की ज़रूरत होती थी तो किसान क्या करते थे, किसान जो भी उपज हुई, जो भी अनाज पैदा हुआ, उसमें अपने खाने के लिए अनाज निकाल लेता था और बाकी अगले साल अगली फसल बोने के लिए वो बीज को बचा के रख लेता था। ये था पुराने समय की खेती। और हम अब बात करने जा रहे हैं नए तरह की खेती के बारे में। तो ये नए तरह की खेती हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.